आप देख रहे हैं बीबीसी लाइव, देश और दुनिया की खबर। नमस्कार, मैं हूँ अंजलि और आप देख रहे हैं बीबीसी लाइव। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की प्रमुख खबर से।
पत्नी की हत्या करने वाला आरोपी गिरफ्तार, पूर्व के दो मामलों में भी फरार था आरोपी। नाम आरोपी सुद्धू सिंह गौड़, पिता अमोल सिंह गौड़, उम्र 45 वर्ष, निवासी चक्का डांड, हस्तिनापुर, थाना मनेन्द्रगढ़, जिला कोरिया, छत्तीसगढ़। पुलिस अधीक्षक कोरिया संतोष सिंह एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक मधुलिका सिंह द्वारा पुराने मामले का निराकरण करने हेतु निर्देश दिया गया था कि दिनांक 8 नौ 2020 को थाना मनेन्द्रगढ़ में सूचना प्राप्त हुई थी कि तितलीमाड़ा हसदेव नदी हस्तिनापुर जंगल में एक सड़ी गली लाश पड़ी हुई है। तत्काल घटना स्थल पर पहुंचकर पंचनामा कार्रवाई की गई व मृतका की पहचान सोनिया सिंह पति सुद्धू सिंह गौड़ के रूप में की गई तथा थाना मनेन्द्रगढ़ में मर्ग क्रमांक उनहत्तर बटे दो हजार बीस धारा एक सौ चौहत्तर पंजीबद्ध कर जांच में लिया गया। शव पंचनामा कार्रवाई डॉक्टर की टीम एवं तहसीलदार मनेन्द्रगढ़ की उपस्थिति में कराया गया। जांच के दौरान मृतका को अंतिम बार अपने ही पति सद्दू सिंह गौड़ के साथ जंगल की तरफ जाते देखा गया था। वह घटना दिनांक से ही सिद्धू सिंह गौड़ का पता नहीं चल रहा था। सिद्धू सिंह के परिजनों व संबंधित व्यक्तियों से लगातार पूछताछ की जा रही थी, किंतु उसका कुछ पता नहीं चल रहा था। लगभग एक वर्ष तीन माह बाद मुखबिर से सूचना के आधार पर सुद्धू सिंह को तलब कर थाना लाया गया। पूछताछ दौरान सुद्धू सिंह ने बताया कि मृतका सोनिया उसकी दूसरी पत्नी थी। पूर्व में सोनिया द्वारा रिपोर्ट करने पर धारा तीन सौ छिहत्तर के तहत जेल में निरुद्ध था तथा जेल से जमानत में छूटने के बाद सोनिया को अपनी पत्नी बनाकर रह रहा था। मृतका सोनिया के पूर्व पति लाल साय के साथ मारपीट की रिपोर्ट थाना में होने से घटना दिनांक को मृतका सोनिया के साथ पुनः लड़ाई झगड़ा हुआ। दोनों लड़ते हुए जंगल की तरफ गए, जहां गुस्से में आकर सोनिया का गला दबाकर हत्या कर सबको तितली माड़ा खाई में छुपा कर रख दिया गया था तथा पुलिस के डर से फरार हो गया। पूरे फरारी काल के दौरान अमृतधारा जंगल व आसपास में रहा। पिकनिक मनाने वाले लोगों से खाना मांग कर जीवन यापन कर रहा था। कहीं कहीं खेतों में मजदूरी करना बताया गया। संपूर्ण मर्ग जांच पर आरोपी सुद्धू सिंह गौड़ पिता अमोल सिंह गौड़ उम्र 45 वर्ष निवासी चक्का डांड हस्तिनापुर थाना मनेन्द्रगढ़ जिला कोरिया के विरुद्ध अपराध पाए जाने पर धारा 302 201 भादवीय का प्रकरण पंजीबद्ध कर आरोपी को गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय न्यायिक रिमांड पर पेश किया गया है।
खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए बीबीसी लाइव।